हेलो एवरीवन, मेरा नाम सहर, आप सबका बहुत ज्यादा वेलकम है हमारे चैनल पर एक बार फिर से।
अस्सलाम वालेकुम बुशरा।
आज वीडियो लेकर आए जिसमें भाई आरज़ू काज़मी की हम वीडियो देखने वाले हैं। ज़ाकिर नाइक के हवाले से वो बोल रही हैं कि भाई उनको अब पाकिस्तान छोड़कर चले जाना चाहिए। देखते हैं भाई और क्या है इस वीडियो में। प्लीज वीडियो के एंड तक देख के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखते हैं आज की वीडियो।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और हम चलते हैं आज ज़रा जिक्र करते हैं ज़ाकिर नाइक साहब का। जी हाँ, बहुत दिन हो गए ज़ाकिर नाइक के ऊपर कोई शो नहीं हुआ और हमारे बहुत से जो सब्सक्राइबर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, दोस्त हैं, वो कह रहे हैं कि जी आखिर आप ज़ाकिर नाइक पे बात क्यों नहीं कर रही। तो जी उसकी वजह ये थी कि एससीओ मीटिंग थी और जाहिर है कि हमारे आपके सबके फेवरेट डॉक्टर जयशंकर पाकिस्तान आए थे और हम पूरा फोकस हमारा उधर था कि हम किसी तरीके से जो है उस इवेंट में शिरकत कर सकें और आखिरकार एक दिन हमें मिल ही गया और वहां पर आपको जैसा कि जानते हैं कि मैं अपने कई दोस्तों से मिली तो आ, हम उसमें बिजी रहे। वैसे मैंने ये भी सुना है कि ज़ाकिर नाइक साहब भी कह रहे थे कि भाई आखिर ये कहाँ गई, किधर छुप गई है, आखिर में हमारे पर वीडियो नहीं बन रही। लेकिन साथ साथ ये भी है कि ज़ाकिर नाइक को पाकिस्तान में इतना धोया गया, इतना मार मार के पटक पटक के धोया है पाकिस्तानियों ने कि मेरा ख्याल है कि वो अगले जन्म तक पाकिस्तान आने का तो कम अज कम नाम लेने वाले हैं नहीं।
हाँ, सोचे नहीं।
हाँ, हो सकता है कहीं और चले जाए दुनिया में, लेकिन पाकिस्तान नहीं आएंगे। उनका ख्याल होगा पाकिस्तान में आएंगे तो इस्लामिक कंट्री है, बड़े सीधे साधे तरीके के सवाल होंगे और मैं उन्हें भाषण देकर और उल्लू बनाकर टोपी पहना के निकल जाऊंगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आते के साथ ही सबसे पहले तो उनको याद रखना चाहिए था कि पाकिस्तान जो है वो हर एक से पैसा लेता है। ये तो सभी जानते हैं कि जी हमारी इकोनॉमी जो है वो बहुत खराब हालत में, और हमारी कोशिश होती है कि कोई भी कंट्री जो है या कोई भी जो है वो हमसे ऐसा ना निकल सके जिससे हमने पैसा ना लिया हो। तो ज़ाकिर नाइक साहब इतना सारा सामान लेके ना जाने के आए थे, यकीनन उसके अंदर डॉलर भर के तो हरगिज नहीं आए होंगे।
वो लेने आए हैं पैसे।
तो जो भी था उनके सामान में अभी तक हमारे सूत्रों ने हमें बताया नहीं उसके अंदर क्या था। लेकिन खैर उन्होंने आते के साथ ही आप जानते हैं कि पीआईए वालों ने उनसे कहा कि लाओ पैसा निकालो जी, इतना सामान लेकर आ गए हो खामखाई का। आ, तो लेकिन उसके बाद हुआ ये कि जो कुछ उन्होंने कहा और फिर उन्होंने जो रोने रोए और उसके साथ ही उनको भारत याद आ गया और वो भारत की तारीफें करना शुरू हो गए। तो वो सब तो आप जानते ही होंगे, लेकिन उसके बाद भी कई तरह के टफ क्वेश्चंस जो हैं उनको सहने पड़े और उसका जवाब उनसे नहीं बन पड़ा। उसके साथ ही साथ पाकिस्तानियों ने उनका वो हाल किया है, वो हाल किया है कि वो भाषण देना तो मेरे ख्याल है छोड़ ही देंगे। जब वो वापस मलेशिया जाएंगे तो जाकर यकीनन कोई और काम ढूंढने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो रिलीजन बेचने वाला काम है वो तो उनसे अब होने वाला है नहीं। लेकिन मैं आपको ये भी बताती चलूं कि, अ, लाहौर में, अ, लाहौर में जो विजिट किया है जाकिर नाइक ने, वहां पर कहा गया कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के एक साहब थे, उन्होंने, अ, जाकिर नाइक ने उनको चैलेंज दिया कि अगर आप बीस हजार लोग ले आए, यानी बीस हजार का क्राउड अगर आप जमा कर लें तो मैं आपसे डिबेट करने को तैयार हूँ।
अच्छा।
कुछ दिन के बाद उन साहब ने कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा जी मैं बीस हजार का क्राउड लाने को तैयार हूँ, मुझे मिल जाएगा, आप आ जाइए। उसके जवाब में जाकिर नाइक का कहना यह था, मैंने ट्वेंटी तो नहीं भैया, मैंने तो थर्टी बोले थे। तो भाई ट्वेंटी थर्टी के चक्कर में वो डिबेट रह गई। वो साहब कह रहे थे कि जाकिर नाइक झूठ बोल रहे हैं और उन्होंने ट्वेंटी थाउजेंड बोले थे, जाकिर नाइक कह रहे नहीं मैंने तो थर्टी बोले थे। लेकिन खैर ट्वेंटी बोले हो या थर्टी बोले हो, मैं यहाँ पे चैलेंज कर रही हूँ कि अगर जाकिर नाइक में हिम्मत है तो ट्वेंटी थर्टी तो, तो छोड़े, ट्वेंटी थर्टी के मजमे में आप क्या बात करेंगे। आप किसी यूट्यूबर को ज्वाइन कर लीजिए पाकिस्तान के, चाहे मैं हूँ चाहे कोई और हो जो थोड़ा बहुत सेंसिबल बात करते हैं, उनको ज्वाइन कर लीजिए और उसके बाद उनके जो व्यूअर्स हैं वो लाखों में हैं, तो वो लाखों का मजमा आपको वैसे ही मिल जाएगा। तो आइए और आके हमारे सवालों के जवाब दे दीजिए तो पता लग जाएगा। लेकिन मैंने सुना है कि जाकिर नाइक अपने ब-, वो जो होटल का रूम है उससे बाहर नहीं आ रहे और उनका कहना ये है कि वो बाहर निकलने के लिए उनको चाहिए एक अदद बुरका। जी हाँ, यानी कि ये देखिए, ये लाल मस्जिद जो है इस्लामाबाद में, वहां का मौलवी है और जब जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक्शन किया था या ऑपरेशन किया था लाल मस्जिद पे, उस वक्त ये इसी तरह का बुरका पहन के भागा था, लेकिन पकड़ा गया। तो जी मुझे लग रहा है कि जाकिर नाइक भी इसी तरह का कोई बुरका वुरका ढूंढ रहे हैं और वो बुरका पहन के वो भागने के चक्कर में, लेकिन ना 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 ना, हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे। इतनी मुश्किल से हमारे और भारत के टर्म्स ठीक होने शुरू हुए हैं या उम्मीद हुई है, क्योंकि डॉक्टर जयशंकर आए थे और उसके बाद हमारी पूरी कोशिश होगी, हमारी टीम की पूरी कोशिश होगी कि हम जाकिर नाइक को भारत के हवाले करवाएं, यानी कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जिन्होंने इनवाइट किया जाकिर नाइक को एज अ स्टेट गेस्ट, उन्हें अच्छे से खिलाएं पिलाएं और उसके बाद जिस वक्त उनके जाने का टाइम हो, यानी कि वापस मलेशिया, तो मलेशिया का टिकट लेकर और उनको हम बिठा देंगे भारत वाली फ्लाइट में, या फिर वाघा बॉर्डर तक ले जाएंगे बहला फुसला के और फिर वहां से धक्का मार के उनको हम भारत में भेज के और आगे से गेट बंद कर देंगे और दोबारा खोलेंगे भी नहीं, तो यकीनन फिर भारत से उनको वहां पे दबोच लिया जाएगा और ले जाकर उनके अच्छे से चितरौल भी हो जाएगी या जो भी हो।
ऐसा वैसे हो सकता है अम्मी।
भाई हमें क्या, आपका बंदा है, आप जानिए, आपका काम जानिए, आपने सजा देनी है, आपने उन्हें प्यार करना है, आपने उनको खिलाना पिलाना है, आपने उनकी आरती उतारनी है, जो करना है आप कीजिए, आपके लोग हैं, हम आपको वापस कर देंगे। तो जी बात सारी ये है कि इस बात के बाद जो है यकीनन, अ, भारत और, अ, पाकिस्तान के टर्म्स ठीक हो जाने चाहिए, इसलिए कि आप लोगों ने जो इतनी लंबी लिस्ट हमें दे रखी है कि ये चाहिए, वो चाहिए, हाफिज सईद चाहिए, मसूद अजहर चाहिए और कौन-कौन चाहिए, उसमें से एक Zakir Naik हम आपको सबसे पहले दे रहे हैं, यानी कि ओप, ओपनिंग बैट्समैन जो कहते हैं ना, जो क्रिकेट में खेलते हैं ना, जो सबसे पहले आके बैटिंग करता है, मुझे इतनी क्रिकेट का नहीं पता, लेकिन फिर भी मैंने सुना ऐसा होता है, तो होता ही होगा। लेकिन खैर, तो हम सबसे पहले जो है आ, वो किसी जेल की, किसी आ, कह लीजिए कि वहां पे छित्तर खाने की जो जगह है वहां की रिबन काटने के लिए हम भेजेंगे ओपनिंग के लिए हमारी तरफ से Zakir Naik आपके लिए पेश खिदमत होंगे।
जाकिर नाइक
तो बिल्कुल आ, मेरा ख्याल ये खबर Zakir Naik तक पहुंची जाएगी, इसलिए कि Zakir Naik अगर ये समझ रहे हैं कि ये मजाक हो रहा है और ये सिर्फ भेजा फ्राई में ऐसी बात हो रही है, तो ऐसा नहीं है। मैंने सुना है बहुत सीरियसली गवर्नमेंट सोच रही है कि जी चलते चलते Zakir Naik दे देते हैं तो उससे होगा ये कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के टर्म्स बेहतर हो जाएंगे, ट्रेड भी खुल जाएगी, और फिर कह लीजिए कि हिंदुस्तान के साथ हम दोस्ती करना तो चाहते हैं, ये तो हमने कई बार कहा है। तो उसके लिए इससे अच्छा बकरा कौन सा, सॉरी, इससे अच्छा मौका कहाँ मिलेगा हमें कि हम Zakir Naik को दे दें।
सही बात है।
तो बिल्कुल मेरा ख्याल है गवर्नमेंट इस तरफ सोच रही है। दूसरी तरफ जो हमारे यहाँ ऑलरेडी लोग बैठे हुए हैं, यानी कि समझ लीजिए कि मसूद अजहर, हाफिज सईद और इसी तरह के कई दूसरे लोग जो हैं वो अपना सर पकड़ के बैठे हैं कि क्या ये लोग हमें भूल गए, हमारा तो जिक्र ही नहीं हो रहा है।
है सही
जब से Zakir Naik आए हैं यही बात हो रही है कि Zakir Naik को किस तरीके से भारत के हवाले किया जाए, लेकिन ये बाकी लोग क्या करेंगे। पहले मेरा ख्याल था कि शायद ज़ैद हामिद साहब जो हैं वो कहीं ना कहीं हमें Zakir Naik के साथ दिखाई दें, क्योंकि वो भी लाहौर में हैं आजकल और Zakir Naik साहब भी लाहौर में हैं और ज़ैद हामिद साहब तो रहते ही लाहौर हैं, लेकिन उन्होंने निकल के Zakir Naik के साथ कोई प्रोग्राम नहीं किया, कोई इवेंट में शिरकत नहीं की जहां पे वो कहते हैं कि हमें ग़ज़वा हिंद करना है, हम भारत से ले लेंगे ग़ज़वा हिंद करके दिल्ली में जाके हम अपना परचम लहरा देंगे, ऐसा कुछ कहते हुए हमें ज़ैद हामिद साहब दिखे नहीं। आखिर उसकी क्या रीजन हो सकती है, ऐसा क्यों Zakir Naik के साथ वो दिखाई नहीं दिए, ये बहुत अजीब सी बात है। वरना इससे पहले तो हमने और भी कई लोगों को देखा है जो भारत के साथ हमें बार बार कहते रहते हैं कि जंग कर लेनी चाहिए और ग़ज़वा हिंद कर लेना चाहिए और भारत के साथ टर्म्स ठीक नहीं करने चाहिए, लेकिन ज़ैद हामिद साहब उसमें काफ़ी प्रोमिनेंट जगह रखते हैं और लोग उन्हें बहुत शौक से सुनते भी हैं और देखते भी हैं। ये और बात है कि उनकी बातें जो हैं वो लोगों को पसंद नहीं आती, मगर लोग उनको ढूंढने में और उनसे बात करने में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं। मैंने खुद उनसे दो तीन बार नहीं, तीन चार बार बल्कि कई बार मैंने उनको जो है मैसेज किया और हर बार उन्होंने बड़ी रिस्पेक्ट के साथ कहा नो, और यानी कि मेरे चैनल पे आने से उन्होंने इनकार किया। वरना एक बार आ जाते तो अच्छा था, मैं जरा पूछ लेती उनसे कि सर आखिर ग़ज़वा हिंद आप करना क्यों चाहते हैं, मतलब जितना पाकिस्तान के पास एरिया इस वक्त है, जितनी जमीन पाकिस्तान को मिल गई है वही संभाली नहीं जा रही। कभी बलोचिस्तान वाले आकर पिटाई लगा के चले जाते हैं तो कभी केपीके वाले नाराज होते हैं। अब आज ही देखिए एक बार फिर पीटीआई के लोगों ने कह दिया है कि जी हम इस्लामाबाद आ रहे हैं, हमें डी चौक जाना है और वहां जाके हम प्रोटेस्ट करेंगे, तो उसके लिए तमाम शहर को एक बार फिर ब्लॉक कर दिया गया है। हर तरफ कंटेनर्स ही कंटेनर्स दिखाई दे रहे हैं और इससे पता लग रहा है कि केपीके में बैठे हुए चीफ मिनिस्टर जी हाँ, अली अमीन गंडापुर जो जिनके मैं कोई खास फैन नहीं हूँ, मुझे वो ऐसा नहीं है कि मुझे वो कोई बड़े पसंद है, मुझे वो भी अजीब उल्टी सीधी बातें करते हुए लगते हैं, लेकिन वो अपने शहर में बैठ के, अपने घर में बैठ के बोल देते हैं कि जी आज हम डी चौक जाने का सोच रहे हैं।
फिर
और ये सुनते के साथ ही गवर्नमेंट के साथ साथ एस्टेब्लिशमेंट भी भागी भागी फिरने लगती है। सारे कंटेनर्स ले आते हैं और ना सिर्फ कंटेनर्स ले आते हैं बल्कि पूरे शहर में कंटेनर्स लगा के कंटेनर सिटी बना के सब जगह ब्लॉक कर दिए। और आज फ्राइडे है और आज भी हम लोग ना कहीं आ सकते हैं ना जा सकते हैं। और ये तो खैर कह लीजिए कि ऊपर वाले की मेहरबानी थी कि हम एससीओ की मीटिंग में पहुंच गए, वरना इन लोगों ने भी कोई कसर छोड़ी नहीं थी कि कहीं से लोग निकल पाए। यानी हर जगह कंटेनर्स थे, हर जगह पे रुकावटें थी। वो तो सुबह सुबह आपको पता है कि आ, मुझे रोकना नामुमकिन है, मुमकिन ही नहीं नामुमकिन है, वो क्या डॉन का डायलॉग है ना, तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि हाँ नहीं मुझे रोकना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। हाँ मुझे याद है मैंने डॉन भी चार बार देखी है, बच्चन साहब वाली, शाहरुख वाली भी देखी है लेकिन दो बार देखी है, लेकिन बच्चन साहब वाली वाह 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 क्या डॉन थी वो। लेकिन खैर हम डॉन की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं जाकिर नाइक की, हम बात कर रहे हैं इस्लामाबाद की। तो जी हाँ, एक बार फिर चारों तरफ कंटेनर्स लगा दिए गए हैं ताकि ये लोग डी चौक ना पहुंच सके। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि डी चौक में इतनी क्या अट्रैक्शन है कि हर बार डी चौक के लिए बोल दिया जाता है पीटीआई की तरफ से कि जी हम वहां जाएंगे। साथ साथ
इमरान खान ना बाहर निकला, जो मर्जी कर लो। नहीं अम्मी, इमरान खान का निकलना वो बोल रहे हैं, वो जब तक फौज चाहेगी नहीं तब तक ये आदमी कभी भी नहीं निकल सकता, चाहे ये जितना मर्जी जोर निकाले।
ਆਪਣਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਫੜ ਫੜਿਆ ਹੈ। हाँ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਤੁਰ ਜਾ ਇੱਥੋਂ ਜਦ ਬਾਹਰ ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਤੁਰ ਜਾ ਬਾਹਰ ਮਿਲੋ।
है बाहर के करने कहता नहीं जाना मन।
हाँ।
अच्छा कहता है मुझे यहीं पे छोड़ो, मैं यहाँ पे फिर से आग लगाना शुरू कर दूं।
हाँ।
लोग अगर वो बुझ नहीं रही और फिर से और आग भड़का के ना इस कंट्री का जो कोई रहा ही कहीं सही कसर है ना, वो ये तबाह कर देना चाहता है, उसको बिल्कुल खत्म कर देना चाहता है।
ਅੱਗੇ ਅੱਗ ਲਾਈ ਉਹ ਬੁਝਣ ਡਈ। ਉਹ ਬਿੱਲ ਪਾ ਦੇਣਾ।
लेकिन भाई जाकिर नाइक को अभी ये स्कीम सोची जा रही है कि इंडिया के हवाले कर दिया जाए, क्योंकि ये इंडिया से भागा हुआ भगोड़ा है। जो हमें इसमें अगर इतनी ताकत है तो ये इंडिया जाके दिखाए। हाँ क्या होता है <laughs> इसके साथ फिर है, क्यों नहीं जाता ये?
हाँ।
इसको ओपन चैलेंज भाई कोई करो कि जाओ तुम आओ इंडिया, हम देखते हैं तुम्हारे में कितनी ताकत है, तुम बड़े स्कॉलर बने फिरते हो, तुम्हारी ताकत तो देखे हम जरा कि कितनी तुम में ताकत है। वहां पे गया ना हम इसकी वो छितरोल होनी है ना जो कहीं किसी की ना हुई हो। तो भाई पाकिस्तानी अब ये सोच रहे हैं कि इसको ना बलि का बकरा बना के इंडिया के साथ <laughs> टर्म्स एंड कंडीशन बेहतर करने के लिए वाघा बॉर्डर से पकड़ के इसको वहां पे निकाल दिया जाए और फिर इंडिया के हवाले करे, जो उन्होंने करना हो वो कर लो इसके साथ।
ਬਾਗੇ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਈਏ। हाँ।
यार पाकिस्तानी अवाम वाकई में इनसे इतना ज्यादा नाराज है ना, हर एक जो अक्लमंद बंदा है ना वो इनसे बहुत ही ज्यादा खफा है कि भाई ये बंदा क्या क्या बयानात दे रहा है।
ਤੰਗ।
अब इसका एक दो दिन हो गया कि बयान नहीं आया, क्योंकि ये लाहौर होटल से रूम से ही बाहर नहीं आ रहा हमें, क्योंकि लोग इसके पीछे पड़े हुए हैं ना।
हम्म।
तो ये सोच रहा होगा कहीं मैं ये ना हो फिर से स्पीच देने जाऊं और कोई मेरे मुंह पे जूती ना मार दे, <laughs> इस दफा कहीं यही ना हो जाए। इस वजह से मुझे लगता है अब अपने रूम में ना छुप के बैठा हुआ है। तो भाई देखते हैं भाई अब इसका दौरा कब खत्म होना है अम्मी? एससीओ की मीटिंग भी खत्म हो गई, सब कुछ हो गया, ये बंदा नहीं जा रहा, ये इसने पता नहीं क्या करना है।
हाँ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਡਿਆ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਘੱਲਣਾ ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਨੀ ਜਾਣ ਡਿਆ।
हाँ, इसको अभी मुझे लगता है इंडिया भेजना है, तभी इसी वजह से ये सब इंतजाम किए जा रहे हैं, इसको जाल में फंसा के रखा हुआ है। देखते हैं भाई इसके साथ क्या होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी बताना, फिर मिलते हैं एक और वीडियो में। Thank you.